आज मैं आपको इस वीडियो में My Heaven पढ़ाने चलना हूँ ये कविता जो है रविननाट टैगोर की लिख्य हुई कविता है और रविननाट टैगोर जिने आप जानते हैं कि भारत के बहुत ही प्रशिद्ध कवी थे उनकी एक उस्तक है गीतांजली तो गीतांजली में से ये कविता ली गई है गीतांजली में उन्होंने 103 गीते लिखा है उसमें से एक गीत ये प्रस्तुत है और गीतांजली ऐसी महत्तकूर्ण पुस्तक है कि गीतांजली पर ही रविननाट टैगोर को जो संसार का सबसे मने महानतम पुरसकार नोबल पुरसकार है वह उन्हें प्राप्त हुआ था 1913 में उन्होंने वो ये पुरसकार प्राप्त किया था और इसी गीत आंजली पर प्राप्त किया था और उसी गीत आंजली से एक घीत आपके लिए प्रस्क्राइब्ड है 2nd year के इंटर्न जेट बोर्ड के लिए तो ये बड़ी ही महत्वपूर कविता है इस कविता में कभी ने जो है भारत बर्स के लिए एक आईडियल स्टेट एक आदर्स राज्य की कलपना किया है वो कलपना करता है कि भारत एक आदर्स राज्य हो जाए यूनीक स्टेट हो जाए अतुलनी यह हो जाए कोई दूसरा स्टेट कोई दूसरा देश इस संसार में भारत जैसा नहों और इसलिए वो चाहता है कि भारत बर्स क्या हो जाए हेवेन स्वर्ग हो जाए बिलकुल स्वर्ग जैसा भारत बर्स हो जाए यह कलपना है यानि यह कमिता कभी की देश के प्रति मात्रिभूम के प्रति अगाध प्रेम को व्यक्त करती है यह कमिता जो है पेट्रियाटिक पोईम है देश भक्त कुन कमिता है और यह उनके देश भक्ति को प्रदर्शित करती है तो प्रस्तुत कविता में कभीने एक आदर्स राज्य की अस्थापना के लिए क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए वो जानता है कि ईस्वर के द्वारा ही आईडियल स्टेट की अस्थापना हो सकती है इसलिए ईस्वर से प्रार्थना करता है आप देखें क्या भाव कभी जो है इस कभीता में व्यक्त किया है हिंदी में बता रहा हूँ, हिंगल्स में बताऊंगा Where the mind is without fear and the head is held high Where knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls कभी कहता है, where the mind is without fear Mind माने मन, मस्तिस्क, without fear माने बिना भैके, याने निर्भै And the head is held high, head माने सर, held high माने उंचा हो, उपर हो Where knowledge is free, जहां ज्यान स्वतंत्र हो Where the world has not been broken up into fragments Fragments मने होता है, टुकड़े, खंड, by narrow domestic walls Narrow माने संकिर्णता की domestic walls घरे दुदिवाल, आपसी दिवाल कभी कहता है, कभी इस्वर से प्रार्फना करता है कि हे इस्वर हमारे देश को ऐसा बनाईए, हमारे देश बासियों को ऐसा आप बना दिजिए कि where the mind is without fear, जिनका मन बिल्कुल निर्भय हो यानि उनके मन में किसी प्रकार का कोई भय न हो क्योंकि जब आदमी निर्भय होता है तो स्वतंत रोप से वह काम करता है, तब उसका विकास होता है, अच्छा कारे करता है और जब मनुष्य के मन में किसी प्रकार का कोई भय हमेशा बना रहता है, तो वह अब्यक्ति कभी भी कोई विकास का कारे नहीं कर सकता है, कुछ अच्छा सोच नहीं सकता है, कुछ अच्छा कर नहीं सकता है इसलिए कभी इश्वर से प्रार्फना करता है कि हे इश्वर हमारे देशबासी निर्भै हो यानि उनके मन में किसी प्रकार का कोई भै न हो और उनका सर जो है गर्व से उंचा हो सम्मान से उंचा हो अर्थात हे इश्वर हमारे देशबासी कोई ऐसा अनैतिक या बुरा काम न करें जिससे उनका सर सर्म से निचा हो अर्थात वे हमेशा उत्तम अच्छे संसकारित कारे करें जिससे उनका सर हमेशा गर्व से जा हो कितना अच्छा भाव कभी जो है व्यक्त किया है और किस तरह से वो चाहता है where knowledge is free जहां ग्यान बिलकुल स्वतंत्र हो यानि ग्यान देने में किसी प्रकार का पक्षपात न किया जाता हो जाति धर्म संप्रदाय के नाम पर पक्षपात न लिया जाए ग्यान देने में घ्यान सब के लिए सुर्य की किर्णों जैसा हो जैसे सुर्य अपना प्रकास सब को देता है समुद्र अपना जल सब को देता है जो जितना चाहे ले ले ठिक उसी तरह से हमारे देश में भी ज्यान देने में कोई पक्षपात न किया जाए और ज्यान सब के लिए स्वतंत्रो बहुत ही मुची बाते हैं कभी ने बड़ा अच्छा भावप्रत किया है तभी तो इसे नोबिल पुरस्कार मिला है वेर दी वर्ड हैस नाट बीन ब्रोकेन अप इंटू फ्रागमेंट्स बाइ नेरो डोमेस्टिक वाल्स कभी कहता है कि है इस वर हमारे देश में आपस में लोगों में संकिर्णता की दिवाल न हो दिवाल का क्या काम है बाटना हमेशा दिवाल बाटती है जब भी एक जगा दिवाल खड़ा करेंगे दो भाग हो जाएगा फिर वहाँ भी दिवाल खड़ा करेंगे तो दो भाग और हो जाएगा यानि दिवाल का काम बाटना होता है जोरना नहीं होता है तो कभी ने कहा है कि संकिर्णता की डोमेस्टिक दिवाल संकिर्णता की दिवाल घरेलू दिवाल उनमें न ख़ई हो अर्थात हमारे देश लासी जाति धर्म भासा संप्रदाय रंग के आधार पर आपस में दूरी न बनाए हैं उनमें आपस में कोई बैमनस्य न हो उनके अंदर संकिर्णता की दिवाल न हो आगे देखिए फिर अगली लाइन लिख रहा है कि है इस्वर जहां सब्द सत्य की गहराईयों से आते हो अर्थात है इस्वर हमारे देश बासी हमारे जो भारत बासी हैं इंडियन्स हैं वे हमेशा सत्य बोलें सत्य के पुजारी हो यानि किसी भी परिस्तिती में वे जूट न बोलें किसी भी परिस्ति में जूट का रास्ता हो कभी भी अक्तियार न करें यानि हर परिस्ति में वो सत्य बोलें अगर उन्होंने अपनी गलती किया है तो उसको भी सही सही स्विकार कर लें लेकिन जूट न बोलें यानि हमारे देश बासी सत्य के पुजारी हो उनके वे हमेशा सत्य बोलें वेर टायरलेस स्ट्राइधिंग कराया कि टायरलेस टायर माने होता है थकान लेस माने रहित थकान रहित माने लगातार इस्ट्राइविंग इस्ट्राइधिंग माने कोशिस प्रयास इस्ट्रेचेज इस्ट्रेचेज माने होता है फैलाना इट्स आर्म्स अपनी भुजाओं को टुवर्ड्स परफेक्शन परफेक्शन माने पुर्णता की टुवर्ड्स माने और है इस्वर हमारे देशबासी हमेशा पुर्णता को प प्राप्ट करने के लिए फैलाएं यानि अनवरत लगातार टायरलेस इस्ट्राइधिंग हो यानि टायरलेस ट्राईव हो अनवरत लगातार उनकी कोशिस हो कि वो पुर्णता को प्राप्ट करें कभी ने यहां बहुत अच्छा तुलना किया है कभी कहता है वे अच्छ साफ इस्ट्रीम माने जल की धारा आफ रीजन तर्क रीजन माने होता है तर्क हैज नाट लाट्स इट्स वे लास्ट माने खो देना इट्स वे माने अपने रास्ते को इन्टू दी ड्रेयरी डिजर्ट ड्रेयरी डिजर्ट सेंड डिजर्ट माने रेगिस्तान का सेंड माने बालू आफ डेड़ हैविट्स पुरानी रीत रिवाज कभी कहता है कभी ने यहां तुलना किया है कभी ने तर्क की तुलना किया है जल की स्वक्ष धारा से और पुराने रीत रिवाज की तुलना किया है रेगिस्तान के बालू से तो कभी कहता है कि जिस प्रकार एक स्वक्ष जल की धारा रेगिस्तान की बालू में क्या होती है बिलुप्त हो जाती है यानि एक स्वक्ष जल की पतली सी धारा अगर निकली और वो रेगिस्तान के बालू में प्रवेश किया तो धारा क्या हो जाती है उसी में लिप्त हो जाती है विलीन हो जाती है तो कभी कहता है कि कभी ने जो है स्वक्ष तरक की तुलना किया है स्वक्ष जल की धारा से और पुराने रीत रिवाज की तुलना किया है रेगिस्तान के बालू से तो कार आया कि जिस प्रकार स्वक्ष जल की धारा रेगिस्तान के बालू में जाकर के बिलिप्त हो जाती है तो कहीं ऐसा न हो कि हमारे देश में तरक रूपी जो स्वक्ष जल की धारा है वो पुराने रित रिवाज रूपी रेगिस्तान के बालू में कहीं खोन जाए अर्थ हाथ हमारे देशबासी भारती तारकिक हों हर काम को तरक की कसवती पर कस करके करें हर काम को देखें कि ये अच्छा है बुरा है कितना क्या है इसका क्या प्रडाम हो सकता है यानि पुर्णतिया सोच विचार करने के बाद ही किसी काम को करें ऐसा नहों कि ये पुराना रीत रि रित्रिवाज है कि इसको ऐसे ही कर दिया जाना है वैसे ही कर दें ऐसी बात ना हो यानि वे किसी भी कारे को करें तो काफी सोच समझ करके उस कारे को करें कभी ने तर्क की तुलना किया है स्वक्ष जल की धारा से और पुराने रित्रिवाज की तुलना किया है रेगिस्तान के बालू से तो रेगिस्तान के बालू में स्वक्ष जल की धारा बिलिप्त हो जाती है तो कभी कहता है कि उसी तरीके से पुराने रित्रिवाज रूपी जो बालू है रेगिस्तान का बालू के समान जो पुराना रित्रिवाज है उसमें तर्क रूपी स्वक्ष की धारा कहीं ब जो आइन सिद्ध करती है कभी के बैज्ञानिक दिश्टिकोन को कि कभी केवल पुराने रीत्रिवाज और हमारे जो ये सुपरस्टिशस अंध विश्वास में ही विश्वास नहीं करता है तारकिक है वो विज्ञान में विश्वास करता है जहां मन हमेशा विश्ट्रत विचार और विश्ट्रत कारे की ओर ही बढ़ है यानि हमारे देश्वासी संक्रिन न हो उनके अंदर संक्रिनता न हो उनके अंदर विशालता हो उनका हर्द है विशाल हो उनका हर्द है विशाल हो उनका हर्द है व्यापक हो उनकी सोच व्यापक हो उनका विचार विचार व्यापक हो यानि संक्रिन विचार धारा वाले न हो हमारे देश्वासियों में संक्रिन विचार धारा को आप बैदा न करें इन्टु दैट heaven of freedom ऐसे heavenly स्वतंतरता ऐसी स्वर्ग रूपी स्वतंतरता के लिए माई फादर ऐ मेरे पिता याने ईश्वर let my country awake हमारे देशबासियों को आप जगा दीजिए हमारे देशबासियों में ऐसी जागरती पैदा कर दीजिए कभी क्यों ईश्वर से ही प्रार्थना करता है क्योंकि कभी जानता है कि जिस तरीके की स्वतंतरता की वो कल्पना कर रहा है जैसे आदर्स राज्य की वो कल्पना कर रहा है जिस तरीके से यूनिक स्टेट की कल्पना कभी कर कर रहा है वो कानून के द्वारा सरकार के द्वारा गॉर्मेंट के द्वारा प्राप्त नहीं हो सकता है वो केवल ईश्वर द्वारा हो सकता है कि ईश्वर लोगों के अंदर ऐसी अच्छी भावना ऐसे अच्छे विचार भर्द हैं ताकि लोग अच्छे हो जाएं इसलिए कभी ईश्वर से प्रार्थना करता है क्योंकि हम एक आदर्स राज्यकी की अस्थापना कदापी कानून से नहीं कर सकते हैं हम लोगों को प्रेड़ करके कर सकते इश्वर की प्रेड़ा से ही हो सकता है इसलिए वो इश्वर से पराप्तना करता है कि ही इश्वर हमारे देश बासियों में ऐसी भावना भर दीजिए कि इस तरीके के heavenly नय सरगिक सवत न्तरता को पराप्त करने के लिए उन्हें जगा दीजिए उन्हें जागरती पैदा कर दीजिए तो इस प्रकार मैंने आपको हिंदी में बताया इंगलिस में भी इस से बता रहा हूँ आप देखाए एक्स्पिनेशन कभी कहता है वेर दा माइन इस विदाओ फियर एंद दी हैड हाई नाओ इन दिस पोयम दी पोएट इमेजन साफ आप कर hydraul égal और आमिजनीँ देविच आपको होगयद कि आपका रहा हूँ इस पोयम पोयमोग कर देखा एंद हेतरहिवद में हॉम यसी में हाउद भाजब छै देरीव होक्तीर पोयम कß लीदिशता है the famous poem, Gita Anjali. The poet prays God, he prays God and he makes an appeal that the people of our country should be fearless. They should be fearless. There should be no fear in their minds because a fear man can do nothing. He cannot think about new things. He cannot do right things and he cannot decide what is wrong and what is right. So, he prays God that he prays God to make the people of our country fearless and they should always raise their heads high in reverence and honors. It means they should not commit any wrong work any illegal or illegal works or unnecessary works for them they should have to bend their heads. so he prays God that Indian people should always do honorable works respectable works so that they may raise their heads high in honor and reverence. He also says that knowledge should be free it means there should be no partiality in giving knowledge teachers of our country should not take any partiality for the students on the basis of on the basis of caste cult religions languages and other things they should give knowledge freely to everyone without any distinction without any separation he also says that where the word has not been broken up into fragments by narrow domestic walls he also says the poet says the poet praise God that the people of our country should not be divided through domestic walls domestic walls means this separation related to class class related to caste class cult religions so it is said that unity in diversity in India there is unity in diversity and this unity is always remained they should not be separated on the basis of these above things where the words come out from the depth of truth the poet says that people of our country should be the follower of truth they should be the worshipper of truth they should never tell a life and their words should always come from the depth of truth it means in any critical condition they should not leave the path of truth where tireless striving stretches its arms towards perfection and people of our country should always try to get perfection they should always try to get perfections they should always spread stretch their arms to get perfection they should always try to get perfection where the clear streams of region has not lots its way into the dairy desert sand of dead habits now the poet compares the region to a clear stream of water and he compares dead habits old customs to desert sands to desert very desert sands very desert and the poet says as as a clear stream of water loses its path not its way in the desert sand in the in the same way the clear stream of region should not last its way into the dead habits of desert habits of desert sand it means the people of our country should be the people of our country should be reasonable they should be regional and they should not be the blind supporter of old habits without doing any work without beginning any work they should think thoroughly about its result about its loss and benefit where the mind is led forward by the into ever widening thoughts and actions he also says that people of our country should always be should always to should always try to get broad thinking broad attitude they should not try to create to develop narrow thinking they should always try to develop broad thinking broad attitude and they should be broad in their actions and thoughts they should not be narrow in their thoughts and actions it means they should not be narrow-minded they should be broad-minded into that heaven of freedom my father let my country awoke and the poet says the poet again prays God to awake the people of our country to get the heavenly freedom it means the poet wants that the people of our country should get the real freedom now we have become free today we are we have become free we have freedom but we have not got real freedom we are fearless so but here the poet praise God to awake the people of our country so that they may get real freedom heavenly freedom we are free but we are afraid of unnatural people's robbers robbers and murderers killers we have not got heavenly freedom but here the poet imagines for heavenly freedom where there is no disturbance for anyone Volkswagen Now, I have finished this poem ab ap it's ki central idea turat likhhye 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 My heaven My Ravinna Tagor likhye The poem single inverted kama mein my heaven inverted kama band shows a great love shows a great love of Tagore of Tagore for mother land for mother land full stop it is an inspiring poem it is an inspiring poem full stop he visualizes a country he visualizes a country v i s u a l i e s visualizes a country where where people's kama laga kiyas people's mind mind should be free should be free from fear and from fear and narrow mindedness narrow mindedness m i n d e d n e double yes full stop he prays to god he prays to god to make india a country to make india a country where knowledge should be free to all where knowledge should be free to all full stop the people should be guided the people should be guided by the reason by the reason and not by blind belief and not by blind belief b e l i e f full stop they should be progressive they should be progressive progressive p r o g r e w s i v e progressive in their outlook in their t h e i r their outlook full stop he also prays to god he also prays to god for the unity of india for the unity of india this poem is the 35th song of geetanjali this poem is the 35th song of geetanjali full stop it is a proge poem it is a proge poem full stop in this poem in this poem comma the poet gives the poet gives the picture of an ideal country the picture of an ideal country full stop we find the best use of metaphor in this poem we find the best use of metaphor in this poem this poem is the first poem is the first poem this poem and the poem is the first poem that you can understand this poem बहुत ही बहुत पून परंता है अब आपको बहुत बहुत धन्यवाद